Hello everyone, my name is Trivesh and you're watching my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को ना स्ट्रक्चर्स बहुत अच्छे मिलने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक इंटरव्यू के ऊपर है और यहाँ पे ना जो फॉर्मेशन यूज़ की गई हैं, स्ट्रक्चर्स यूज़ किए गए हैं, वो बहुत ही यूज़फुल हैं, बहुत ही अच्छे हैं। और ऐसे स्ट्रक्चर्स अगर आपको आएँ तो आपकी मतलब ये थोड़ी सी एडवांस लेवल की आप बोल सकते हैं, तो वो आपकी थोड़ी जो इंग्लिश है ना वो बहुत अच्छी साउंड करेगी। एक तो होता है कि इंग्लिश का अच्छा होना, ठीक है, लेकिन कई बार ना ऐसा होगा कि आपके सामने कोई एक इंसान बहुत सिंपल सी चीज़ बोल रहा है, लेकिन तब भी आपको ऐसा लगेगा कि ये कितना अच्छे तरीके से बोल रहा है। तो वहाँ पे कुछ नहीं होता है, वो सिंपल से ही सेंटेंस को थोड़ा सा घुमा फिरा के बोलते हैं, थोड़े से अच्छे अच्छे स्ट्रक्चर्स यूज़ करते हैं, ठीक है, कुछ जार्गन्स होते हैं, कुछ फॉर्मेशंस होती है और उनको वो यूज़ करते हैं, कुछ फ्रेजेस होते हैं। सो ऐसी चीज़ों को जब यूज़ करके हम किसी सेंटेंस को बोलते हैं तो वो सिंपल सी बात भी ना हमें बहुत इंटरेस्टिंग लगती है और वो चीज़ एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट डालती है कि सामने वाले को ना बहुत अच्छी इंग्लिश आती है, चाहे उसको आए भी ना, ठीक है। और इस चीज़ में आपको अगर परफेक्ट होना है तो मैंने कई बार बताया हुआ है, आप डेली एक चीज़ का, मैंने हमेशा बोला है five by one, two by one, आप अपने हिसाब से एक रूल सेट करो कि डेली का अगर आपको एक वर्ड पकड़ना है या फिर कोई एक स्ट्रक्चर पकड़ना है, आप उसको पाँच या पाँच बार या दस बार यूज़ करो इंटेंशनली। इंटेंशनली मतलब जानबूझ के, ठीक है, कि मैं इसको सिर्फ जानबूझ के यूज़ करूंगा आज इस वर्ड को या फिर इस एक स्ट्रक्चर को। सो उसको जब आप दस बार पाँच बार यूज़ करोगे तो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में ऑटोमेटिकली फिट हो जाएगा। और फिर आप नेक्स्ट अगले दिन कोई एक और नया वर्ड पकड़िए, नया एक स्ट्रक्चर पकड़िए, उसको यूज़ कीजिए। सो एक, एक तो आपके ऊपर प्रेशर ज़्यादा नहीं होता कि मुझे दस वर्ड सीखने हैं, मुझे सौ वर्ड सीखने हैं, सो वो प्रेशर नहीं होता है। और मैंने कई बार बोला हुआ है, सौ वर्ड्स को एक बार सीख लोगे और उसको यूज़ नहीं करोगे वो बेकार है। इससे अच्छा आप एक वर्ड सीखो और उसको दस बार यूज़ करो, वो ज़्यादा अच्छा है। कम से कम एक वर्ड तो पक्का होगा, वरना आपका एक भी वर्ड पक्का नहीं होगा। सौ वर्ड्स याद कर लोगे लेकिन जब बोलने की बात आएगी, उसको यूज़ करने की बात आएगी, तब हम समझते ही नहीं है कि हमें कैसे उसको यूज़ करना है या फिर कहाँ उसको यूज़ करना है, ठीक है, बार बार उसका मीनिंग देखते रहते हैं। सो इस चीज़ से ओवरकम करने के लिए या तो आप बुक पढ़ना शुरू कीजिए, क्योंकि पूरी बुक में एक राइटर जो होता है, एक ऑथर जो होता है, उसकी लैंग्वेज सेम रहती है और वो उसी तरीके के शब्द और उसी तरीके के स्ट्रक्चर्स यूज़ करता रहता है। सो चाहे हमें पहली बार वो वर्ड आए सामने, हमने उसका मीनिंग देखा गूगल से, नेक्स्ट दूसरे तीसरे पेज पे फिर वो वर्ड आएगा, हमने फिर देखा उसका मीनिंग, नहीं याद आया फिर देखा, तीन चार बार हम देखेंगे, लेकिन पांचवी छठी बार वो हमें याद हो जाएगा। और ऐसे वर्ड्स ना आप खुद देखोगे जब आप कोई मेल लिख रहे हो, कोई मैसेज लिख रहे हो, कोई बात बोल रहे हो, तो वो वर्ड ऑटोमेटिकली आपकी ज़ुबान पे आ जाएगा, क्योंकि वो वर्ड आपका पक्का हो चुका है और आपको उसका यूज़ पता है कि वो कैसे उसको यूज़ किया गया था, उस ऑथर ने कैसे यूज़ किया था। सो ये चीज़ें ही, ही है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपकी ओवरऑल कम्युनिकेशन को, आपकी वोकैब पावर को, इन सब चीज़ों को स्ट्रॉन्ग बनाती है। सो इन सब चीज़ों को ना अंडर एस्टिमेट मत कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
तो इसीलिए जो मैं ये वीडियोज़ लेकर आता हूँ, यहाँ से भी आपको यही चीज़ सीखनी है कि कोई भी एक चीज़, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसमें चलो बीस subtitles हैं, मैं कह रहा हूँ बीस सबटाइटल में से एक चीज़ तो होगी जो आपको लगेगा कि हाँ ये आज अच्छी है। मैं सिर्फ उस एक चीज़ के लिए ही आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोज़ बनाता हूँ, ठीक है। मुझे बहुत टाइम लगता है, उसके ऊपर बहुत एफर्ट्स लगते हैं। मुझे पूरे रास्ते में कभी मोबाइल चार्ज नहीं होता है तो मेट्रो में चार्जिंग का स्विच लगा के वहाँ पे खड़े होके फ़ोन चार्ज करता हुआ वीडियो बनाता हूँ। एक हाथ में एक टैब रहता है, एक हाथ में एक फ़ोन, वहाँ से सुनता हूँ, वहाँ से लिखता हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें मुझे करनी पड़ती हैं, लेकिन वो सब चीज़ें अगर किसी एक इंसान के लिए भी यूज़फुल होती हैं तो मेरा वो जो पूरा एफर्ट है वो मुझे लगता है कि चलो ठीक है, इट वॉज़ वर्थ इट, ठीक है। सो ये चीज़ आप भी अब अपनी कम्युनिकेशन में, अपनी ओवरऑल जो आपकी स्पोकन है उसमें ऐड करना शुरू कीजिए, तभी आपको ऐसी वीडियो से कुछ फ़ायदा मिलेगा। अदरवाइज़ देखते रहो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपको इसका फ़ायदा उठाना है तो कोई भी आप, मैं ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अगर मैंने वीडियो में पचास चीज़ सिखाई है तो पचास आप यूज़ करो, नहीं हो पाएगा, वो पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप यूज़ करने भी जाओगे तो वो भी बेवकूफ़ी है। आप पचास यूज़ करने के चक्कर में पाँच भी याद नहीं कर पाओगे। तो एक चीज़ पकड़ो, उसको यूज़ करो, फिर दूसरी चीज़ पकड़ो, उसको यूज़ करो, ठीक है। इस तरह से आपका पक्का होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए पहला हमारे पास सेंटेंस है, मुझे लगता है कि आप किसी चीज़ से नहीं डरते, ठीक है। सो जो दो सेंटेंसेस हैं इसमें कि मुझे लगता है, ये जो सेंटेंस है लगता कैसे है, सोच के लगता है या फिर फील करके लगता है। सो थिंक या फील का हम यूज़ कर सकते हैं। सेंटेंस आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट है, सिंपल सेंटेंस की फॉर्मेशन है। So doer main word action, doer कौन है, मुझे लगता है तो मैं, आए, फिर मेन वर्ड लगेगा डू, और एक्शन क्या है यहाँ पे, या तो सोच के लगता है तो थिंक, महसूस करके लगता है तो फील। तो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है थिंक का। So I do think, do छुपेगा थिंक में और कोई चेंज नहीं आएगा। I think मुझे लगता है। अब की के लिए आप चाहो तो दैट लगाओ या फिर हटा दो, कोई इशू नहीं है। आप किसी चीज़ से नहीं डरते हैं, अब ये जो सेंटेंस है यहाँ पे डरना एक्शन नहीं है, ठीक है। You do not get scared, आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन आप ऐसे सेंटेंसेस को कोशिश कीजिए कि जब हम किसी चीज़ की एक फॉर्म बता रहे हैं कि आप इस कंडीशन में नहीं होते हो, सो ऐसे सेंटेंसेस आपको ना सिंपल अगर सेंटेंस में बनाओगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो मैंने यहाँ पे इस सेंटेंस को बनाया है सिंपल प्रेजेंट की फॉर्मेशन में, आप किसी चीज़ से नहीं डरते। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड फिर नॉट, अब वो क्या नहीं होता है वो, ठीक है। सो यू, आपकी बात कर रहे हैं यू, फिर मेन वर्ड यू के साथ लगेगा आर, फिर नॉट, नहीं डरते किसी चीज़ से, सो स्केयर्ड ऑफ एनीथिंग, ठीक है। You are not scared of anything, जैसे मैं भी बोलूँ ना कि I am not scared of anything, ठीक है। एक हो गया I am not scared of anything, एक हो गया I don't I don't get scared, ऐसे हम यूज़ करते हैं, ठीक है। So you are not scared of anything, आप किसी चीज़ से नहीं डरते हैं। तो पूरा सेंटेंस बना, मुझे लगता है कि आप किसी चीज़ से नहीं डरते, I think you are not scared of anything. मुझे लगता है कि आप निडर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी दो ही सेंटेंस है। पहला मुझे लगता है I do think, so I think बन गया, डू छुपा थिंक में, प्रेजेंट इंडेफिनिट।
आप निडर हैं। ये ये सेंटेंस तो टिपिकली ही साउंड कर रहा है आपका सिंपल प्रेजेंट का, यहाँ तो कोई एक्शन है ही नहीं कि आप निडर हैं, ठीक है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, फिर वो क्या है, आपकी बात कर रहे हैं यू, यू के साथ मेन वर्ड लगेगा आर। अब निडर का मतलब क्या होता है, फियरलेस, ठीक है, फियरलेस, आप निडर है, यू आर फियरलेस, ठीक है। साहसी होता है एक अलग चीज़, करेजियस, ठीक है। तो साहसी एक अलग है, निडर एक अलग है। साहसी मतलब मेरे अंदर साहस है, मेरे अंदर करेज है, मैं कुछ करूँगा, वो एक अलग है। लेकिन एक है मैं डरता नहीं हूँ किसी चीज़ से, तो वो आती है एक चीज़ फियरलेस के अंदर, ठीक है। सो मुझे लगता है कि आप निडर हैं, I think you are fearless. So fear plus less, ठीक है, ऐसे बनाइए। आपने बचपन से अब तक, यहाँ पे एक बहुत अच्छी फॉर्मेशन मिली है। So from your childhood till now, अब यहाँ पे फ्रॉम की जगह हम सिंस का भी यूज़ कर सकते थे, और जब हम सिंस का यूज़ करते हैं तो टिल लगाने की ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। सिंस योर चाइल्डहुड, वो इस तरीके से सेंस बनता, ठीक है। तो मतलब हम चाइल्डहुड से बात कर रहे हैं। सो मेरे पास एक कमेंट भी आया था सर सिंस के यूज़ के ऊपर, जैसे कई बार होता है कि वो, अ, स्टार्ट ही सिंस से करते हैं, सो उसके ऊपर एक वीडियो बनाइए। अब मैं बिल्कुल उस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। अभी थोड़ा टाइम की प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन जैसे ही मिलेगा, काफ़ी सारे मेरे पास टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर मुझे वीडियो बनानी है, मैं बिल्कुल बनाऊँगा। लेकिन अभी मैं यहाँ पर एक छोटा सा आपको आइडिया दे देता हूँ। एक तो सिंस का यूज़ आपका इस तरीके से आता ही है कि किसी एक पर्टिकुलर टाइम से, so since my childhood, since 1920, इस तरीके से एक तो सिंस का यूज़ होता ही है। दूसरा जो एक थोड़ा कंफ्यूज कर देता है ना सिंस का यूज़, सिंस का एक यूज़ होता है चूंकि के तौर पे, ठीक है। चूंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ इसीलिए मैं अभी, अ, बिजी हूँ, ठीक है। सो जो चूंकि, क्योंकि ऐसा जो सेंस आता है ना, so since I am making या फिर since I am doing my work I can not do any other work, और since I am, uh, doing my work I am busy. So since का यूज़ इस तरीके से चूंकि, ठीक है। आप जैसे किसी को बोल सकते हो since I have been watching your videos, चूंकि मैं आपकी वीडियोस देखता आ रहा हूँ काफ़ी टाइम से, तो आप अपना आगे का सेंटेंस जोड़ सकते हो कि, uh, your videos have been very useful for me, और कुछ भी आप लगा सकते हो। सो सिंस का एक यूज़ ये होता है। सो यहाँ पे मैंने बस बताने के लिए आपकी ये कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पे आपने बचपन से अब तक, so from your childhood till now, एक तो तरीका ये हो गया, और दूसरा हम यहाँ सिंस का यूज़ कर सकते थे, फिर टिल नाउ लगाने की ज़रूरत नहीं थी। सिंस योर चाइल्डहुड, आप टिल नाउ लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Since your childhood till now, या फिर बाय नाउ का भी यूज़ कर सकते हैं। So from your childhood till now, क्या आप किसी चीज़ से डरते हैं, ठीक है। अब वही चीज़, क्या आप किसी चीज़ से डरते हैं, so do you get scared of anything, या फिर यहाँ पे सेंटेंस का यूज़ आ जाएगा are you afraid of anything, या फिर are you scared of anything, ठीक है। अफ्रेड ऑफ, स्केर्ड ऑफ, इस तरीके से यूज़ कर देते हैं। अफ्रेड ऑफ भी इसी टर्म में आता है आपके लिए, ठीक है। सो ये जो सेंटेंस है, क्या आप किसी चीज़ से डरते हैं, तो ये भी हमने सिंपल प्रेजेंट की फॉर्मेशन में ही लिया है। और यहाँ पे जो मेन वर्ड है, देखो सवाल आ रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, और क्या भी शुरू में लग रहा है। सो सबसे पहले क्या आएगा, मैंने बताया हुआ है, कोई भी इसी तरीके का कोई भी सेंटेंस में ऐसा सवाल अगर आए जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, तो पहली चीज़ आपके दिमाग में आनी चाहिए कि मेन वर्ड सबसे पहले आ जाएगा। सो यहाँ पे आर यू, ठीक है, are you afraid of anything, क्या आप किसी चीज़ से डरते हैं।
जैसे कोई वस्तु या कोई इंसान, ठीक है। अब इस जैसे के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, लाइक, लाइक एनी ऑब्जेक्ट। अब वस्तु का मतलब ऑब्जेक्ट, लाइक एनी ऑब्जेक्ट और एनी पर्सन, ठीक है। तो आप किसी चीज़ से डरते हैं। अब ये कह रहा है मुझे लगता है कि जब आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं तो आप उसे खोने से डरते हैं। तो इसके अंदर तीन सेंटेंस है शायद। तो पहला जो है मुझे लगता है, सो I do think, ठीक है, प्रेजेंट एंड डेफिनेट, डू और main word action, so do छुपा थिंक में, I think मुझे लगता है। की के लिए दैट लगाओ वरना हटा दो, वो आपकी कॉल है। जब आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं, सो जब के लिए वैन लगाओगे साइड में रख दोगे। अब जो सेंटेंस बचा, आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं, ये सेंटेंस बचा। सो यहाँ पे देखो, ये सेंटेंस है ताहती है वाला, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं, राइट। तो ये जो सेंटेंस है यहाँ पे एक्शन समझने वाली चीज़ है, एक्शन है महत्व देना। सो लोगों के दिमाग में ना गिव आ जाता है, ऐसे ऐसे जो एक्शन होते हैं ना इनको समझना बहुत ज़रूरी है कि लोगों के दिमाग में गिव आ गया, ठीक है, देने की बात चल रही है, गिव रिस्पेक्ट नहीं, ये चीज़ नहीं आती है। एक वैल्यू जो टर्म होती है ना, किसी को वैल्यू देना, ठीक है, या फिर अगर मैं सिंपल एक वैल्यू का यूज़ करूँ, I value, I value you, तो मैं तुम्हें रिस्पेक्ट, मैं तुम्हें महत्व देता हूँ। सो महत्व देना, गिव वैल्यू नहीं आता है, सिर्फ वैल्यू टर्म ही होती है जो महत्व देना पूरा एक सेंस लेकर चलता है। और ऐसे कई सारे एक्शंस होते हैं जिसमें जैसे आना जाना, ऐसे एंड में आपको लगे हुए मिलेंगे, लेकिन एक्शन वहाँ पे एक ही वर्ड होगा, ठीक है, इस तरीके से। जैसे आदर करना, अब यहाँ पे करने के लिए डू लगाओगे नहीं, ओबे अपने अंदर ही आदर करना लेकर चलता है। सो इसी तरीके का यहाँ पे भी है कि महत्व देना, महत्व देने के लिए हम एक ही एक्शन का यूज़ करेंगे विच इज़ वैल्यू, ठीक है। सो कौन सा सेंटेंस बताया मैंने, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का। सो जब के लिए वैन लगाया साइड में रख दिया, आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं, सो प्रेजेंट इंडेफिनिट do और मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है, आप, you, main word लगेगा यू के साथ डू, एक्शन के यहाँ पे महत्व देना मतलब value, you do value. So do छुपा वैल्यू में कोई चेंज नहीं आया। सो you value something मतलब आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं। सो when जब मैंने जोड़ दिया तो क्या बना, जब आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं, व्हेन यू वैल्यू समथिंग, तो आप उसे खोने से डरते हैं, ठीक है। अब इस तो से सेंटेंस शुरू हो रहा है, आप चाहो तो देन लगा सकते हो या सो लगा सकते हो, चाहो तो ना लगाओ, वो आपकी मर्जी है, कोई इशू नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि लगाना ही है, ठीक है। आप उस चीज़ को महत्व दे, सॉरी, जब आप किसी को महत्व देते हो आप उसे खोने से डरते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे फिर वही डरना मतलब डरते हैं, ये कोई एक्शन में नहीं आएगा, ये भी आपका सिंपल प्रेजेंट के सेंटेंस में ही आएगा। सो किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, ठीक है। So you are scared, you की बात कर रहे हैं, मेन वर्ड are, और यू आर स्केयर्ड, आप डरे होते हैं, डरे हुए होते हैं ऑफ लूजिंग इट, ठीक है। अब ऑफ लूजिंग इट का मतलब उसको खोने से, अब खोने में ना नीने वाला सेंस आ गया ना, सो इसलिए लूजिंग का यूज़ हुआ है। अब यहाँ पे ऑफ की जगह मैं टू लगाऊंगा, सो टू लूज इट आ जाएगा, टू के साथ लूजिंग नहीं आएगा, ठीक है जी। सो पूरा सेंटेंस बना, मुझे लगता है कि जब आप किसी चीज़ को महत्व देते हैं तो आप उसे खोने से डरते हैं। I think when you value something you are scared of losing it.
ये जीवन हो सकता है, ये पैसा हो सकता है। अब यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। अब देखो, हो सकता है, कैन का यूज़ होता है ना, it can be, ठीक है, it can be, लेकिन आपको ऐसी चीज़ों में could be का यूज़ भी मिलेगा, it could be, ठीक है। अब कैन की जब हम फॉर्मेशन लगाते हैं ना तो एक चांस ज़्यादा हो जाते हैं, आप बस ये मान के चलो, ठीक है। मस्ट अगर लगाओगे it must be तो और ज़्यादा हो जाते हैं, मे लगाओगे तो फिफ्टी फिफ्टी, माइट लगाओगे तो और कम। सो कुड जो होता है ना, could, so could एक मे के सेंस में चलता है, ठीक है, he could be, ठीक है, somebody could be. So could be का यूज़ प्रेजेंट में इस तरीके से होता है, could be, कि ये चीज़ हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे can be का यूज़ अगर आप करोगे तो परसेंटेज थोड़ी ज़्यादा हो जाएंगी, इसलिए यहाँ पे यूज़ किया गया ये जीवन हो सकता है, it could be life, ये पैसा हो सकता है, it could be wealth, ठीक है। पैसा मतलब वेल्थ, मनी की, मनी लगाना चाहो मनी लगा दो, लेकिन यहाँ पे धन दौलत की बात चल रही है। So wealth will be the appropriate word to use here, ठीक है। सो ये जीवन हो सकता है, ये पैसा हो सकता है, it could be life, it could be wealth. मैं एक व्यक्ति के रूप में किसी को महत्व नहीं देता। सो एक व्यक्ति के रूप में, ठीक है, एज अप, एज अ, इस चीज़ का यूज़ होता है। मैंने एज के ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने एज के काफ़ी सारे यूज़ आपको बताए हुए हैं। मैंने वहाँ पे ये भी बताया हुआ है कि किसी के रूप में, so as a teacher my duty is to teach you, ठीक है, कि एज अ टीचर मतलब एक टीचर के रूप में, एक अध्यापक के रूप में my duty is to teach you, मेरा काम आपको पढ़ाने का है, इस तरह से, ठीक है। सो मैं एक व्यक्ति के रूप में, आई एज अ टीचर या फिर I as a person, sorry यहाँ व्यक्ति की बात है तो आई एज अ पर्सन, मैं एक व्यक्ति के रूप में किसी को महत्व नहीं देता, ठीक है। सो किसी को महत्व नहीं देता। अब यहाँ पे दोबारा से मैं नहीं लगाया कि मैं किसी को महत्व नहीं देता, तो सेंटेंस कौन सा है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट ही है, ठीक है। डूअर हमने पहले ही लगा दिया, आई की बात चल रही है, मेन वर्ड not और एक्शन लगेगा। आई के साथ मेन वर्ड क्या लगेगा, डू, उसके साथ आया नॉट, और एक्शन क्या है, महत्व देना, मतलब वही देने के लिए गिव नहीं लगाएंगे, वैल्यू ही अपने अंदर वो सेंस लेकर चलेगा। सो don't value anything, ठीक है। तो डूअर यहाँ पे आए चल ही रहा है तो दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं है। सो पूरा सेंटेंस क्या बना, मैं एक व्यक्ति के रूप में किसी को महत्व नहीं देता, I as a person don't value anything. जब मैं किसी चीज़ की, अ, अ, को है ये, जब मैं किसी चीज़ को महत्व नहीं देता, सो जब के लिए वैन लगाया साइड में रख कर दिया, मैं किसी चीज़ को महत्व नहीं देता, सो वही सेंटेंस बनेगा प्रेजेंट इंडेफिनिट का, डूअर मेन वर्ड not और action, I do not value, value यहाँ पे एक्शन है, I do not value anything, ठीक है। तो जब मैं किसी चीज़ को महत्व नहीं देता, when I do not value anything, तो मुझे कुछ खोने का डर नहीं होता। अब यहाँ पे देखो इस सेंटेंस को, ठीक है, I am not afraid of anything, ये भी चीज़ हो सकती है, I am not afraid of losing anything, ये सेंटेंस भी हम बना सकते हैं, I am not afraid of losing anything, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिंपल, अ, एक सिंपल प्रेजेंट की फॉर्मेशन में। दूसरा भी यहाँ पे एक्शन, जैसे मैंने बताया था ना कि आपको इसमें एक्शन की अगर बनाना चाहो तो वो भी बना सकते हो। सो यहाँ पे आ, मैं तो मुझे उसे खोने का डर नहीं होता। तो मैंने बताया मुझे कुछ होता है, मुझे कुछ है, ऐसी जगह पे हम गेट, हैव इनका यूज़ करते हैं। हैव का यूज़ आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा ऐसे सेंटेंसेस में, और हैव यहाँ पे एक एक्शन की तरह यूज़ होता है, ठीक है, कि मुझे कुछ है या फिर मेरे पास कुछ है, मुझे कुछ होता है। सो हैव यहाँ पे एक्शन के तौर पे यूज़ होगा, ठीक है, अगर इसको आप एक्शन वाले सेंटेंस में बनाना चाहोगे। नॉन एक्शन में बनाना चाहो तो I am not afraid of losing anything, ये सेंटेंस बन गया। सेकेंड मैंने यहाँ पे बनाया प्रेजेंट इंडेफिनिट की फॉर्मेशन में। सो मुझे कुछ खोने का डर नहीं होता, ठीक है। सो मैंने बताया हुआ है अगर ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिसमें हैव एक्शन है तो मोस्टली ऐसे सेंटेंसेस आपको इंडेफिनिट की फॉर्मेशन में ही बनाने होते हैं, ठीक है। सो डूअर मेन वर्ड not और एक्शन, डूअर कौन है? मैं, आई, मेन वर्ड डू, उसके साथ नॉट, एक्शन यहाँ लगेगा हैव, ठीक है। आई डू नॉट हैव, क्या नहीं है मुझे, I do not have fear, ठीक है, I do not have fear, मुझे डर नहीं है ऑफ लूजिंग एनीथिंग, किसी चीज़ को खोने का। ऑफ की जगह टू लगाते तो लूजिंग में से I N G हट जाता, ठीक है, सिंपल फॉर्मेशन है। सो पूरा सेंटेंस बना, जब मैं किसी चीज़ को महत्व नहीं देता तो मुझे कुछ खोने का डर नहीं होता। When I do not value anything I do not fear, I do not have fear of losing anything. Don't बोलते हैं इसको, लेकिन डू नॉट मैं इसलिए बोलता हूँ ताकि समझ में क्लियरली आ जाए, ठीक है। और, और जब मुझे कुछ खोने का डर नहीं होता मैं कभी नहीं डरता, ठीक है, इस तरीके से बना। क्या बना? और जब मुझे कुछ खोने का डर नहीं होता, और जब के लिए एंड when लगाएंगे, साइड रख देंगे, मुझे कुछ खोने का डर नहीं होता। सो सेम सेंटेंस लिया, I do not have fear of losing anything, मैं कभी नहीं डरता, ठीक है, आई नेवर गेट स्केयर्ड, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेंटेंस लिया गया आई नेवर गेट स्केयर्ड, ये सेंटेंस कौन सा लिया गया है? प्रेजेंट इंडेफिनिट की फॉर्मेशन में। सो मैंने यहाँ पे क्या बताया था, हैव या फिर गेट, इन दोनों का यूज़ आपको मिलेगा, ठीक है, इस तरीके से। अब जब मैंने गेट का यूज़ किया, ठीक है, सो फियर नहीं लगाऊंगा मैं, अब मैं गेट के साथ लगाऊंगा कि एक्शन के तौर पे जो लिया जाता है स्केयर, स्केयर की फॉर्मेशन लगेगी, I do not, I never get scared, ठीक है, I do not have fear, इस तरीके से लगेगा। So I do not have fear, I never get scared, I am not afraid, इस तरह से तीनों सेंटेंस बनेंगे और ये तीनों सेंटेंस आपके बिल्कुल सही हैं। इस समाज में कुछ लोग सोचते हैं कि आप भगवान हैं। अब यहाँ पे जो ये रिपोर्टर है ये पूछ रही हैं, इस समाज में कुछ लोग सोचते हैं कि आप भगवान हैं। अब देखो सेंटेंस पकड़ते हैं डूअर से, डूअर कहाँ है? कुछ लोग सोचते हैं कि आप भगवान हैं, ये सेंटेंस कौन सा है? ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है जी, ता है ती है ते है। कुछ लोग क्या है मतलब फ्यू पीपल, ठीक है, फ्यू पीपल। तो यहाँ पे डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन आएगी, ठीक है। सो फ्यू पीपल मतलब कुछ लोग, मेन वर्ड क्या लगेगा? डू, क्योंकि प्लूरल टर्म है। एक्शन क्या है? सोचना, think. So few people think, ठीक है, इन दिस वर्ल्ड ऐसे बना सकते हो, या फिर few people in this society, sorry समाज की बात चल रही है, so few people in this society think, या फिर few people think in this society. Sentence की दोनों फॉर्मेशन सही है। अब क्या बचा? इस समाज में, सॉरी ये तो मैंने लगा ही दिया, ठीक है। इन दिस सोसाइटी, अब ये इन दिस सोसाइटी जो टर्म है जो सेंटेंस से पहले आ रही है इस समाज में, आप इन दिस सोसाइटी को सबसे पहले भी लगा सकते हो कि in this society few people think, आप इसको सबसे एंड में भी लगा सकते हो, few people think in this society, आप इसको बीच में भी लगा सकते हो, few people in this society think, आप बीच में लगाओगे तो कहाँ लगाओगे, एक्शन से पहले। एक्शन क्या है पे think. So few people in this society think कि आप भगवान हैं, that you are a god. अब आप भगवान हैं, ये सेंटेंस आपका सिंपल प्रेजेंट है, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है, ठीक है, आपकी बात कर रहे हैं आप, यू, मेन वर्ड आर क्या है, भगवान, अ गॉड, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस बना, इस समाज में कुछ लोग सोचते हैं कि आप भगवान हैं, few people think in this society that you are a god. अब इन दिस सोसाइटी आप कई जगह लगा सकते हो, मैंने तीनों जगह बता दी हैं, जहां आपको ठीक लगेगा आप यूज़ कर सकते हो। और कुछ लोग सोचते हैं कि आप भूत हैं, और के लिए एंड लगाए साइड में रख दिया। अब सेंटेंस बचा, कुछ लोग सोचते हैं कि आप भूत हैं, फिर वही सेंटेंस आया ना, तो यहाँ पे doer main word action, doer कौन है, कुछ लोग, फ्यू पीपल, मेन वर्ड लगा डू, ठीक है। अब यहाँ पे फ्यू पीपल की जगह फ्यू का यूज़ किया गया है क्योंकि वो एक अंडरस्टूड वाला सेंस है। एंड फ्यू थिंक, और कुछ सोचते हैं, पीपल लगाना चाहो लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक समझाने के लिए मैंने इस चीज़ को, सेंटेंस को इस तरीके से रखा है कि few people think that you are a god and few think, या फिर and on the other hand, दूसरी तरफ, ऐसे इन, इन सेंटेंस को यूज़ करते हैं। एंड फ्यू थिंक, ठीक है, यू आर अ घोस्ट, कि आप एक भूत हैं। तो वास्तव में आरजीवी क्या है? अब देखो आरजीवी का इसका मतलब है Ram Gopal verma, जिसका ये इंटरव्यू ले रही है। तो हम ऐसे ही बोलते हैं ना कि यार जैसे मान लीजिए कि मैं रणबीर कपूर से बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो यार कुछ लोग तो सोचते हैं कि आप ऐसे हो, कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि आप इस तरह से हो, तो एक्चुअल में रणबीर कपूर है क्या, उस सेंस में इसने बोला है। तो वास्तव में आरजीवी क्या है? सो वास्तव में का मतलब actually, in like really, in reality, कोई भी टर्म आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो तो वास्तव में, इसके लिए मैंने तो के लिए सो लगाया और वास्तव में के लिए मैंने क्या लगाया, एक्चुअली, ठीक है, ठीक। अब आरजीवी क्या है? अब ये सेंटेंस कौन सा है? ये सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट का है और यहाँ पे सवाल पूछा जा रहा है, और सवाल ऐसा जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता। सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड आएगा, फिर मेन वर्ड, फिर किसकी बात कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एक्शन और डूअर तो है ही नहीं, ठीक है। सो क्वेश्चन वर्ड क्या है? क्या, what. What के साथ अब टर्म कौन सी चल रही है, मतलब किसके पर्सन क्या है, सिंगुलर है आरजीवी। सो what is, उसके बाद मेन वर्ड आया, किसकी बात करें, आरजीवी की। सो वास्तव में आरजीवी क्या है? So actually what is RGV, ठीक है। ये सेंटेंस आपको ऐसे भी मिल सकता है कि व्हाट आरजीवी इज, ठीक है, ग्रामेटिकली गलत होगा लेकिन ऐसे आपको बहुत मिलेगा, ये स्पोकन में बहुत चलता है और बहुत बिल्कुल एक्सेप्टेबल है, ठीक है। <clears throat> ये उनमें से हर एक के अनुभव पर निर्भर करता है, निर्भर मतलब डिपेंड, ठीक है। सो ये उनमें से हर एक के अनुभव पर निर्भर करता है, ठीक है। ये सेंटेंस कौन सा है? ये सेंटेंस आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट है, क्योंकि यहाँ पे डिपेंड, अनुभव करना, ये एक एक्शन है। अब दे, देखो जैसे यहाँ पे अनुभव करना आया, निर्भर करना, सॉरी निर्भर करना, अब यहाँ करने के लिए डू नहीं लगाएंगे, क्योंकि निर्भर करना अपने अंदर एक डिपेंड जो होता है, ये निर्भर करना अपने अंदर पूरा लेकर चलता है, ठीक है। सो ये निर्भर करता है, सेंटेंस इस तरीके से पकड़ो, ये निर्भर करता है, ठीक है। सो यहाँ पे निर्भर कौन करता है? ये, तो ये मेरा डूअर है। So doer main word action, doer कौन है मेरा? ये it, main word लगेगा इट के साथ क्या? डज। एक्शन क्या है? निर्भर करना, मतलब डिपेंड। सो डज छुपा डिपेंड में और वो क्या बनेगा? डिपेंड्स, it depends, ये निर्भर करता है हर एक के अनुभव पर, ठीक है, हर एक के अनुभव पर। अब हर एक का मतलब क्या होता है? ईच ऑफ दैम, उन सब के, उन सब में से हर किसी के, प्रत्येक के, ठीक है। तो ईच का यूज़ होगा यहाँ पे। So it depends on the experience, कि ये एक्सपीरियंस पर, अनुभव पर निर्भर करता है हर एक के, so of each of them, ठीक है, प्रत्येक के। सो ये उनमें से हर एक के अनुभव पर निर्भर करता है। It depends on the experience of each of them. जैसा कि आपने कहा कि आप मतलबी हैं, ठीक है। अब यहाँ पे रिपोर्टर कह रही है जैसा कि आपने कहा। अब इस जैसा कि के लिए हम यूज़ करते हैं एज, ये भी मैंने बताया हुआ उस वीडियो में जहाँ पे मैंने एज के बारे में बताया पूरा। सो एज you said, ठीक है, एज का मतलब जैसा कि। अब सेंटेंस है आपने कहा, ये सेंटेंस है आपका पास्ट इंडेफिनिट, आपने कहा past indefinite. So doer main word action, doer कौन है? यू, आपने, मेन वर्ड लगेगा डिड और एक्शन क्या है? कहना, से। डिड छुपा से में और वो सेड बन गया। सो you said, आपने कहा। अब पूरा सेंटेंस जैसा कि आपने कहा, एज you said. अगर मैं बोलूँ जैसा मैं कर रहा हूँ ऐसे करो, ठीक है, so as I am doing ऐसे बनेगा, ठीक है, जैसा कि, ठीक है, जैसा कि आपने कहा, एज you said कि आप मतलबी हैं। अब किस की के लिए दैट लगाओ या हटाओ, आपकी चॉइस है। आप मतलबी हैं, स्वार्थी, ठीक है, अपने बारे में सोचने वाला, वो आप मतलबी हैं। सो किसकी बात कर रहे हैं? मेन वर्ड, और वो क्या है? ये सेंटेंस आपका सिंपल पास्ट का सेंटेंस है। सो आपकी बात कर रहे हैं you, main word लगेगा आर, मतलबी क्या मतलब? सेल्फिश, you are selfish. तो पूरा सेंटेंस बना जैसा कि आपने कहा कि आप मतलबी हैं, as you said that you are selfish, या फिर दैट को हटा दो, as you said you are selfish. आप केवल अपने बारे में सोचते हैं। अब ये सेंटेंस कौन सा है? ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस, ठीक है। केवल को अभी साइड में रख दो, ठीक है, केवल टर्म को साइड में रख दो। आप अपने बारे में सोचते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, सिंपल है, doer main word action. Doer कौन है? आप, you, main word लगेगा do, action क्या है? सोचना, थिंक। Do छुपा थिंक में और वो क्या बन गया? थिंक। You think, आप सोचते हैं अपने बारे में, अबाउट your self. अब जो केवल टर्म है इसके लिए मैं ओनली का यूज़ करूंगा। ओनली कहाँ लगेगा? एक्शन से पहले। एक्शन क्या है मेरा? Think. So you only think about yourself, आप केवल अपने बारे में सोचते हैं।
मैं उसी, अब ये कह रहा है मैं उसी के बारे में सोचता हूँ जो मुझे खुशी देता है, ठीक है। इसके अंदर दो सेंटेंस हैं और दोनों ही सेंटेंसेस आपके प्रेजेंट इंडेफिनिट हैं। पहला है मैं उसी के बारे में सोचता हूँ, सो मैं उसके बारे में सोचता हूँ, I think about, ठीक है, doer main word action, I do think, ठीक है। सो I think, do छुपा थिंक में और वो थिंक बन गया। I think about, मैं सोचता हूँ किसके बारे में, जो भी मुझे खुशी देता है। अब इस जो भी जो टर्म रहती है ना, इसके लिए हम यूज़ करते हैं what ever, ठीक है। आप यहाँ पे व्हाट का भी यूज़ कर सकते हो कि जो का सेंस आ रहा है, जो भी तो नहीं आ रहा है, आप व्हाट का यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। What ever भी लगा सकते हो, जो भी, ठीक है, मुझे खुशी देता है। अब यहाँ पे जो खुशी देता है, यहाँ पे एक्शन तो आ गया देखो, ठीक है, यहाँ पे एक्शन तो आ गया। अब एक्शन है तो यहाँ पे डूअर भी होगा। डूअर कौन है? एक्शन है खुशी देना। अब एक्शन डूअर कौन है? जो भी, तो जो भी मतलब what ever या फिर व्हाट, ठीक है। अगर आप जो लेना है तो व्हाट, जो भी लेना है तो what ever. ये मेरा यहाँ पे डूअर है। So doer main word action, doer मैंने लगाया what ever. अब ये सिंगुलर टर्म है, जो भी खुशी देता है सिंगुलर टर्म है, what ever, फिर उसके साथ क्या लगेगा? मेन वर्ड डज। एक्शन क्या है? खुशी देना, ठीक है। सो गिव हैप्पीनेस, ठीक। सो गिव में डज छुपा, गिव्स बन गया, what ever gives, जो भी देता है मुझे खुशी, me happiness. So whatever gives me happiness, जो भी मुझे खुशी देता है। सो पूरा सेंटेंस क्या बना? मैं उसी के बारे में सोचता हूँ जो मुझे खुशी देता है। I think about whatever gives me happiness. मैं हमेशा अपने काम के बारे में सोचता रहता हूँ, ठीक है। अब ये जो है ना, मैं हमेशा अपने काम के बारे में सोचता रहता हूँ। अब यहाँ पे कीप का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। I keep thinking, I always keep thinking, ठीक है। एक तो तरीका ये हो गया, ठीक है, कि I am always, sorry, I always keep thinking, कि मैं हमेशा सोचता रहता हूँ। अब ये सेंटेंस बनेगा आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में, ठीक है, I keep thinking. अब कीप डूइंग समथिंग का मतलब होता है कोई चीज़ करते रहना, ठीक है। एक तो मैंने कीप का यूज़ बता दिया। अब जब मैंने कीप का यूज़ बताया, सो यहाँ पे कीप मेरा एक्शन है, ठीक है, कोई चीज़ लगातार हो रही है। और ये सेंटेंस मैंने बनाया है प्रेजेंट इंडेफिनिट के फॉर्म में। I do not keep doing this, कि मैं इसको नहीं करता रहता हूँ। I do not keep thinking, मैं नहीं सोचता रहता, ऐसे। दूसरा, ये सेंटेंस आपका बन सकता है कॉन्टीन्यूस सेंटेंस में, ठीक है, कि मैं हमेशा अपने काम के बारे में सोच रहा होता हूँ, उस तरीके से सोचता रहता हूँ। सो मैंने ये जो सेंटेंस बनाया है, ये बनाया है मैंने प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस की फॉर्मेशन में। अभी अभी अब हमेशा टर्म को भूल जाओ, मैं अपने काम के बारे में सोचता रहता हूँ। तो ये कॉन्टीन्यूस सेंटेंस में मैंने बनाया डूअर मेन वर्ड एक्शन के फर्स्ट फॉर्म में I N G. Doer कौन है? मैं, आई। मेन वर्ड लगेगा एम, एक्शन क्या है? सोचना। सो थिंक में I N G लगेगा, I am thinking, किसके बारे में? अबाउट my work, ठीक है, मैं अपने काम के बारे में सोच रहा, सोचता रहता हूँ। अब जो टर्म आई है हमेशा, इसके लिए जो मैं ऑलवेज लगाऊंगा, ये मैं कहाँ लगाऊंगा?
या तो मैं सेंटेंस के एंड में लगाऊं और सबसे अच्छा है मैं एक्शन से पहले लगाऊं। एक्शन क्या है मेरा? थिंकिंग। सो इससे पहले मैं ऑलवेज लगा दूंगा। I am always thinking about my work, मैं हमेशा अपने काम के बारे में सोचता रहता हूँ। दूसरा, I, uh, <clears throat> I keep, I always keep thinking about my work. अब यहाँ पे भी जो ऑलवेज लगा वो कहाँ लगा? कीप से पहले, क्योंकि कीप के अंदर डू छुपा हुआ है, ठीक है। I do keep, do छुपा कीप में और वो कीप है। सो यहाँ जो एक्शन है कीप, इससे पहले मैं ऑलवेज लगाऊंगा अगर मैं इसको इंडेफिनिट सेंटेंस में बनाऊंगा तो, कि I keep, uh, <coughs> sorry, हाँ, I always keep thinking, ऐसे बनेगा। और कॉन्टीन्यूस में लगाना है I am always thinking about my work. लोग सोचते हैं कि मैं एक अच्छा फिल्म निर्माता नहीं हूँ। अब यहाँ पर लोग सोचते हैं, ये तो टिपिकल आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट की ही फॉर्म दे रहा है कि people do think, doer main word action, doer कौन है? लोग, पीपल, उसके साथ मेन वर्ड आएगा do, action क्या है? सोचना, थिंक, do छुपा थिंक में और वो थिंक ही बन गया कि पीपल थिंक, लोग सोचते हैं कि दैट मैं एक अच्छा फिल्म निर्माता नहीं हूँ। सेंटेंस कौन सा है? सिंपल प्रेजेंट का नेगेटिव। किसकी बात कर रहे हैं? मेन वर्ड, उसके साथ नॉट और वो क्या नहीं है। सो मैं की बात चल रही है आई, आई के साथ मेन वर्ड एम, उसके साथ नॉट। अब मैं क्या नहीं हूँ? एक अच्छा फिल्म निर्माता, a good film maker. So sentence बना, लोग सोचते हैं कि मैं एक अच्छा फिल्म निर्माता नहीं हूँ, people think that I am not a good film maker, लेकिन मैं इन सब बातों की परवाह नहीं करता, ठीक है। तो यहाँ पे परवाह करना, ठीक है, तो परवाह करने को हम बोलते हैं केयर, केयर, ठीक है। अगर यहाँ पे सिंपल होगा आई केयर अबाउट दिस, मैं परवाह करता हूँ, मुझे डू लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आई केयर अबाउट दिस, मैं इसकी परवाह करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे do care में छुपा हुआ है, दो बार डू लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस है, लेकिन के लिए बट लगाया, साइड में रख दिया, मैं इन सब बातों की परवाह नहीं करता। सो यहाँ पे डूअर, मेन वर्ड, not और एक्शन। डूअर कौन है? मैं, आई, मेन वर्ड डू, उसके साथ नॉट, एक्शन केयर, परवाह करना। So I do not care, मैं परवाह नहीं करता अबाउट ऑल these things, इन सब बातों की, ठीक है। पूरा सेंटेंस बना, लेकिन मैं इन सब बातों की परवाह नहीं करता, but I do not care, I don't care about all these things, इन सब चीज़ों की, इन सब बातों की। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी, यूजफुल रही होगी आपके लिए। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.